Welcome dear students, आप सभी का स्वागत है RS sir YouTube channel पर। और हम आ चुके हैं अभी लाइव एक नई क्लास लेकर, नया सेशन लेकर आप लोगों के सामने, height and distance, ऐसा टॉपिक जिसमें से क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं और बच्चे घायल हो जाते हैं, ठीक है। और इस टॉपिक पर कोई ध्यान भी नहीं देता है, एक या दो क्वेश्चन इसके आ ही जाते हैं, ठीक है। तो हम डिस्कस करने वाले हैं आज की क्लास के अंदर। आपको कॉन्सेप्ट हमने 9 AM की क्लास के अंदर बहुत अच्छे तरीके से सिखा दिया है। अब बारी है तो सर उन कॉन्सेप्ट को इम्प्लीमेंट करने की, तो किस तरीके से इम्प्लीमेंट किया जाए उन क्वेश्चंस को, उसकी हम शुरुआत करते हैं आज की इस क्लास के अंदर। तो मैं चाहूँगा प्रत्येक मेरा सोल्जर पूरे जोश के साथ में लाइव आ जाएं और फिर हम एक एक करके अच्छी क्वालिटी के जो क्वेश्चंस हैं इनको भी हम फोड़ने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे, ठीक है मेरे सैरों। आ जाओ फटाफट से पूरे जोश के साथ में, विश्वास के साथ में। height and distance का टॉपिक 5 बजे रोज ये क्लास होती है, जिसमें प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी आपको देखने को मिलेंगे। और देख लीजिएगा, आप खुद देख लीजिएगा कि इसके जो क्वेश्चंस होते हैं वो किस लेवल पे होते हैं, वो आपको हम रियलाइज़ करवाएंगे। चलो स्टार्ट करते हैं भाई आज का सेशन। बेटा कोई भी बच्चा अगर नया है हमारे प्लेटफॉर्म पर, आप देख लीजिएगा सुबह 9 बजे maths का कॉन्सेप्ट स्टार्ट होता है और फिर एनडीए क्रैश कोर्स की क्लास होती है 12 बजे। लेकिन सर कल ये जो दो क्लासें हैं वो ऑफ रहेगी, क्योंकि आपको पता है ना ऑनलाइन धरना प्रदर्शन होने जा रहा है 11 बजे से लेकर 5 बजे तक। तो ये वाली जो क्लासें हैं वो ऑफ रहेगी, दो क्लासें ऑफ रहेगी और ये वाली जो क्लास है 9 बजे ये चलेगी और फिर आपकी 5 PM पे जो क्लास होगी वो चलेगी। कल इसके अंदर हम एक नया टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं, वो होगा आपका इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन ITF होगा, ठीक है। तो आप तैयार हो जाइएगा ITF inverse trigonometry को पढ़ने के लिए। फिर सॉल्यूशन ऑफ ट्रायंगल भी टॉपिक बचा हुआ है, उसको भी हम कवर कर देंगे। टीम स्पेस RS sir हमारा टेलीग्राम चैनल है और इस टेलीग्राम चैनल को प्रत्येक बच्चा फॉलो करेगा, क्योंकि यहाँ पर क्लासेस के रिगार्डिंग लिंक, अपडेट, इंफॉर्मेशन, जानकारी जो भी आप लोगों को जानना ज़रूरी है वो पूरी इन्फॉर्मेशन आपको team space RS sir Telegram channel के जरिए आप लोगों तक पहुंचाई जाती है, ठीक है जी। चलो, और माई राइजिंग इंडिया एप्लीकेशन प्रत्येक बच्चे के सेल फोन में होना चाहिए। गूगल प्ले स्टोर से आप my rising India application download करें और वहाँ पर आपको क्लास के नोट्स मिल जाएंगे। कोई बच्चा हमारे को लेट अगर ज्वाइन कर रहा है, पहले उसको पता नहीं था, प्लेटफॉर्म का पता नहीं था, बाद में आया, पूरी क्लासें नहीं देख पाओगे। अगर आप देख भी पाओगे तो नोट्स नहीं बना पाओगे। तो उसके लिए आपको पूरी जो क्लासेज हैं उनका जो नोट्स है, नोट्स का PDF है, वो आपको माई राइजिंग इंडिया एप्लीकेशन के ऊपर मिल जाएगा। टॉपिक वाइज स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक हमेशा अपडेट होता रहता है, तो आप इसको देख लीजिएगा। प्रैक्टिस सेशन आपको वहां पे मिल जाएगा। अप्रोक्सीमेट 5000 क्वेश्चंस तो डल चुके होंगे वहां पर, ठीक है। और भी नए नए क्वेश्चन जैसे जैसे क्लासें बढ़ती जाएगी वैसे वैसे कंटेंट उस पर डलता जाएगा। आप एक बार देखना, कंटेंट की क्वालिटी देखना, उसके बाद में आप अंदाज़ा लगाओगे कि किस तरीके का कंटेंट वहाँ पर डाला है। ऑल इंडिया लाइव टेस्ट वहाँ पर होगा बेटा। एप्लीकेशन के रिगार्डिंग अगर लॉगिन करने में कोई दिक्कत आ रही है, सब्सक्रिप्शन करने में, एनरोल करने में, सब्सक्रिप्शन के लिए अगर दिक्कत आती है, आप इस नंबर पर कॉल करिएगा।
और अगर आप किसी एजुकेटर से बात करना चाहते हैं, जैसे maths का अगर आपका कोई डाउट रह गया है, तो आप इस नंबर पे कॉल करिएगा। 11 से लेकर 12 बजे के बीच में मैं अवेलेबल रहूँगा। आपका जो डाउट है वो क्लियर करने की पूरी पूरी कोशिश मैं करूँगा, ठीक है। चलो जी, आ जाओ भाई फटाफट। और कैसी चल रही है आपकी तैयारियां? बढ़िया जोर शोर से चल रही है, हैं? <laughs> अब तो हमारे कुछ ही टॉपिक रहे हैं। एल्जेब्रा का मोटा मोटा पोर्शन अगर हम माने तो एल्जेब्रा का पोर्शन रहा है, और वो भी हम ज़्यादा दिन नहीं लेंगे। एल्जेब्रा का पोर्शन के अंदर 45-50 क्वेश्चन का जो लास्ट टाइम पर हम जो करवाएंगे, तो ये मान के चलिएगा वो सफिशिएंट होंगे। 2-2 3-3 दिन के अंदर एक एक टॉपिक को अगर हम फिनिश करेंगे तो 6-7 टॉपिक बचे हुए हैं जो कंप्लीट आपके हो जाएंगे, ठीक है। एग्जाम से पहले पहले आपका पूरा कॉन्सेप्ट प्रैक्टिस हम करवा के भेजेंगे। एनसीईआरटी के रिगार्डिंग जो कोई क्वेश्चंस बचेंगे, एक बार सिलेबस कंप्लीट हो जाए, एनसीईआरटी के रिगार्डिंग कुछ क्वेश्चन जैसे प्रोबेबिलिटी के इंपॉर्टेंट होते हैं, 3D के इंपॉर्टेंट होते हैं, तो वो आपको उस टाइम पर मिल जाएंगे, ठीक है। मैराथन क्लासेज जो आएगी उनके अंदर आपको उनके क्वेश्चंस मिलेंगे। मतलब फुल एंड फायर करने वाले हैं इस बार, छोड़ेंगे नहीं। 10 नवंबर तक तो ये मान के चलो बिल्कुल ज्ञान भर के छोड़ेंगे, ठीक है। सेल्फ स्टडी आप साथ में जैसे भी करते रहे हो, जो भी आपको पसंद हो वो करते रहिएगा, उसी तरीके से करते रहिएगा, मेंटेन रखिएगा अपने आप को। एक महीने तक एनर्जेटिक रहिएगा, ठीक है। एक महीने तक अपने आप को एनर्जी से भरपूर रखो, चाहे कुछ भी आ जाए, 10 घंटे, 12 घंटे, 18 घंटे, जितने भी देर पढ़ना है पढ़ो, जब तक आप सेटिस्फाई नहीं हो जाओ, ठीक है। चलो स्टार्ट करता हूं मैं। पहला सवाल, पहला सवाल, पहला सवाल, पहला क्वेश्चन बेटा आपका, पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन आपको दे रखा है। किसी मीनार अपनी जड़ की सतह से किसी बिंदु पर 60 डिग्री का कोण बनाती है। उस बिंदु से 50 मीटर पीछे हटने पर वह 30 डिग्री का कोण बनाती है, तो मीनार की ऊंचाई क्या है? ऐसे सवालों को बेटा आप देखते ही उड़ा दोगे, ऐसे सवालों को आराम से देखते ही उड़ा दोगे। और जवाब दीजिएगा बेटा इस क्वेश्चन का। चलो जी, हाँ भाई जवाब दीजिएगा, क्या होगा इस क्वेश्चन का सही आंसर? कि एक मीनार अपनी जड़ की सतह से किसी बिंदु पर 60 डिग्री का कोण बनाती है। जैसे मैं बात करूं कि सर ये मीनार है ना, और ये इसकी जड़ है, मतलब पाद बिंदु है, और पाद बिंदु से किसी जो दूसरा बिंदु है उस पर जो एंगल बनाती है वो 60 डिग्री का एंगल बनाती है, 60 डिग्री का एंगल बनाती है। इस बिंदु से अगर पीछे हट जाए 50 मीटर, 50 मीटर अगर मैं पीछे हट जाऊं, यहाँ पे 50 मीटर चल जाऊं मैं, तब ये जो एंगल है वो कितना हो जाता है कि सब एंगल हो जाता है 30 डिग्री। तो आपको बताना है मीनार की ऊंचाई क्या है। मैंने आपको सीधा सा कॉन्सेप्ट बताया है यार, डायरेक्ट कैलकुलेट कर लो, डायरेक्ट हो जाएगा। जब भी अगर मैं कहूं कि 30 और 60 का अगर एंगल बनता है तो डायरेक्ट आप कॉन्सेप्ट याद करिए कि सर ऐसे केस में ये तो होता है √3, ये पैरामीटर होता है 1 और ये जो पैरामीटर होता है 2। आप यूनिट, ये जो मैंने ब्लू पेन से बनाया है, जो पर्पल पेन से बनाया है आप लोगों के लिए, वो स्टैंडर्ड पैरामीटर है। आप ये देखो कि 2 यूनिट बराबर कितना है 50, 2 यूनिट बराबर है सर 50, तो आपको कितना निकालना है, आपको हाइट निकालनी है। अंडर रूट 3 यूनिट किसके बराबर होगा कि सर 1 यूनिट बराबर तो हो जाएगा सर 25, और अंडर रूट 3 यूनिट जो है वो हो जाएगा 25 अंडर रूट 3, 25 अंडर रूट 3 आपका राइट आंसर। बोलो यार, इससे बढ़िया शॉर्ट ट्रिक क्या होगी। क्वेश्चन देखते ही क्वेश्चन को उड़ाता है और हर एक बच्चा उड़ा रहा है बेटा, हर एक बच्चा उड़ा पा रहा है, ठीक है। चलो जी बहुत बढ़िया बेटा, तो पहला क्वेश्चन अपना हो गया है। अगला सवाल NDA NA 2021 का सवाल, 6 मीटर लंबी एक सीढ़ी किसी ऊर्ध्वाधर ध्वज दंड के शीर्ष से 6 मीटर नीचे एक बिंदु तक पहुंचती है और सीढ़ी के पास से ध्वज दंड के शीर्ष का उन्नयन कोण 75 डिग्री है, तो ध्वज दंड की लंबाई। अब इस केस के अंदर बेटा आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि 75 डिग्री की वैल्यू क्या होती है, 75 डिग्री की वैल्यू क्या होती है, वो आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, ठीक है। चलो हम एक बार डायग्राम बनाएंगे, उसके बाद में ज़रूरत होगी 75 की वैल्यू भी हम कैलकुलेट कर ही लेंगे, ठीक है। शायद 10 की अगर काम में आए तो 10 75 की वैल्यू आपको पता होगी अंडर रूट 3 माइनस 1 बटा अंडर रूट 3 प्लस 1, ऐसा होता है आपके पास। अंडर रूट 3 प्लस 1 से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करोगे तो वो आएगा शायद आपके पास 2 माइनस अंडर रूट 3 या 2 प्लस अंडर रूट 3, ऐसा कुछ आएगा, है ना। चलो कैलकुलेट कर ही लेंगे उसको। अच्छा ये प्लस आएगा, ये माइनस आएगा, सॉरी 15 डिग्री में होता है। अंडर रूट 3 प्लस 1 बटा अंडर रूट 3 माइनस 1, ऊपर नीचे अंडर रूट 3 प्लस 1 से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करोगे 3 प्लस 1 प्लस 2 अंडर रूट 3 आएगा और नीचे आपके पास आ जाएगा 2, इसका मतलब 2 प्लस अंडर रूट 3, ठीक है जी। ये आपके पास 1075 की वैल्यू है, जब जरूरत पड़ेगी तो हम काम में लेंगे। 6 मीटर लंबी एक सीढ़ी है, जैसे मान लो कि सर ये मान लो कि ये तो दीवार है, है ना। 6 मीटर लंबी एक सीढ़ी एक ऊर्ध्वाधर ध्वज दंड के शीर्ष से 6 मीटर, मतलब एक झंडा लगा हुआ मान लिया अपन, है ना, इससे 6 मीटर नीचे एक बिंदु तक पहुंच पाती है। ये सीढ़ी हमने लगाई और ये वाला है ना, यहाँ से यहाँ तक जो दूरी है वो कितनी है सर, 6 मीटर है। 6 मीटर नीचे तक अटक जाती है ये वाली सीढ़ी यहाँ तक आके। और एंगल कितना बनाती है, एंगल बनाती है सर 75 डिग्री बनाती है। सीढ़ी की लंबाई कितनी है कि सर 6 मीटर है। आपको क्या बताना है, ध्वज दंड की लंबाई बतानी है, यहाँ से यहाँ तक की लंबाई आपको बतानी है कितनी होगी। तो सर ऐसे केस में अगर मैं कहूँ कि मुझे क्या दे रखा है, मुझे दे रखा है सर हाइपोटेनियस, और मुझे क्या कैलकुलेट करना है, परपेंडिकुलर। मुझे लंब कैलकुलेट कर लेता हूँ मैं। लंब जब कैलकुलेट करूँगा, अगर मैं लिख देता हूँ सबकी वैल्यू, साइन 75 का जो वैल्यू होता है वो होता है अंडर रूट 3 प्लस 1 बटा 2 अंडर रूट 2 होता है, और कोस 75 का होता है अंडर रूट 3 माइनस 1 बटा 2 अंडर रूट 2। अगर मैं ये वाली वैल्यू कैलकुलेट करूंगा, साइन 75 का फॉर्मूला लगा दो, साइन 75 बराबर लंब बटे लंब बटे कर्ण, और यहाँ से सर P बराबर आ जाएगा 6 अंडर रूट 75, 6 साइन 75 जो होगा अंडर रूट 3 प्लस 1 बटा 2 अंडर रूट 2 होगा। ये हुआ सर परपेंडिकुलर, और इस परपेंडिकुलर के अंदर जब आप ये 6 प्लस कर दोगे तो आपके पास इसकी पूरे की लेंथ आ जाएगी, पूरे की लेंथ आ जाएगी, ठीक है जी। कैलकुलेट करते हैं कैसे कैलकुलेट होगा, इसको अंडर रूट 2 से आप ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो, बोलो कौन सा आंसर आ रहा है, बोलो भाई आंसर कौन सा आ रहा है? डी ऑप्शन आ रहा है ऐसा सोल्व करने से। डी में 6 प्लस 3 अंडर रूट 3, एक बार देख लेना। 6 मीटर लंबी एक सीढ़ी किसी ऊर्ध्वाधर ध्वज दंड के शीर्ष से 6 मीटर नीचे एक बिंदु तक पहुंचती है और सीढ़ी के पाद से ध्वज दंड के शीर्ष का उन्नयन कोण 75 डिग्री है। ध्वज दंड की लंबाई बिल्कुल सेम जो चीज़ मैंने आपके सामने बनाई है, आपको 6 के अंदर ये प्लस करना है कि कितनी लेंथ आती है, है ना, परपेंडिकुलर कैलकुलेट करके। अब आप ये देख लो कि इसको जब आप सॉल्यूशन करोगे, 2 को जब आप इससे कैंसिल करोगे 3 और अंडर रूट 2 से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो, अंडर रूट 2 से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई किया तो आ जाएगा 2, अंडर रूट 2 भी तो आ रहा है, अंडर रूट 2 की कैलकुलेशन कहाँ है? डी ऑप्शन आ रहा है पक्का? I think D option शायद, एक मिनट, साइन 75 की वैल्यू तो सही है क्या? साइन 75 की वैल्यू साइन 45 प्लस 30, 45 प्लस 30 जब हम इसको सोल्व करेंगे तो आएगा साइन ए कॉस बी और प्लस कॉस ए और साइन बी, साइन बी मतलब साइन 30, सही है, अंडर रूट 3 प्लस 1/2 अंडर रूट 2, सही है। साइन का वैल्यू तो बिल्कुल एग्जैक्ट है, इसको अंडर रूट 2 से ऊपर नीचे अगर मैं मल्टीप्लाई भी करता हूं तो नीचे से 2 हट जाएगा। क्या हुआ? डी नहीं आ रहा ना, डी नहीं आ रहा है, शायद डी आंसर नहीं आ रहा है, कुछ ना कुछ करेक्शन है। ये आपके पास एक ध्वज दंड दे रखा है और सीढ़ी जो है वो सीढ़ी 9 मीटर 6 मीटर लंबी सीढ़ी है, ऐसे 6 मीटर लंबी सीढ़ी है और यहाँ तक जब ये पहुँचती है ध्वज दंड से तो 6 मीटर ही नीचे रह जाती है और ये एंगल आपको दे रखा है 75, तो ये हाइट आपको निकालनी है, उसके अंदर आपको 6 जोड़ना है और जब आप इसके अंदर ये निकालोगे तो आएगा सर साइन 75 बराबर लंब बटे कर्ण, 6 से इधर मल्टीप्लाई करोगे तो P बराबर आ जाएगा 6 अंडर रूट 3 प्लस 1/2 अंडर रूट 2। ये तो आया आपके पास किसके अंदर कि सर ये तो आया आपके पास इस परपेंडिकुलर की लंबाई, इसके अंदर 6 जोड़ दो और 6 जोड़ोगे तो आपके पास ये आएगा। अब आप देख लो कि 6 कॉमन लेने से शायद मेरे हिसाब से टाइपिंग मिस्टेक लग रही है मुझे इसके अंदर, अंडर रूट 3 माइनस 1 वो साइन 15 की वैल्यू नेगेटिव नहीं आएगा बेटा। एक मिनट, 6 मीटर लंबी एक सीढ़ी किसी ऊर्ध्वाधर ध्वज दंड के शीर्ष से 6 मीटर नीचे एक बिंदु तक पहुंचती है। सीढ़ी के पाद से ध्वज दंड के शीर्ष का उन्नयन कोण 75 डिग्री है और ध्वज दंड की लंबाई, बेटा देखो कैलकुलेशन सही है, I think option में या तो ऑप्शन के अंदर कहीं ना कहीं मिस्टेक है, ऑप्शन के अंदर कहीं ना कहीं मिस्टेक लग रही है मुझे, शायद कहीं ना कहीं मिस्टेक हो गया। डायग्राम बिल्कुल सही है, आप इस क्वेश्चन को शायद कहीं ना कहीं टाइपिंग के अंदर मिस्टेक है। क्वेश्चन सिंपल ही है, क्वेश्चन सिंपल है और इसका करेक्शन करके मैं कल बताऊंगा आपको फिर, है ना।
चलो अगला क्वेश्चन कर लो तब तक। टाइपिंग है, ये टाइप करे हुए क्वेश्चन है, टाइप करा हुआ क्वेश्चन में कई बार हो जाता है, है ना, आंसर नहीं है। ऑप्शन हो सकते हैं, ऑप्शन गलत हो, मैं कंफर्म नहीं बोल सकता। बाकी मैं आपको एक बार देख के टेलीग्राम पे या फिर मैं आपको कल की जो क्लास होगी कॉन्सेप्ट की क्लास, उस क्लास के अंदर इन्फॉर्म करके बताऊंगा कि क्वेश्चन के अंदर कहाँ मिस्टेक थी। पेपर में सेम है, 6 कॉमन लेने पर ऑप्शन में मिस्टेक है, ऑप्शन के अंदर मिस्टेक आ रही है ना, हो सकता है भाई साइन 15 की वैल्यू काम में नहीं आ रही है। चलो जो भी होगा वो आपको कंफर्म करके बता दिया जाएगा, है ना, कल की क्लास के अंदर कंफर्म करके बता देता हूं मैं। जब सूर्य की ऊंचाई 60 डिग्री से बदलकर 30 डिग्री अगर हो जाती है तो एक ऊर्ध्वाधर स्तंभ की छाया 6 मीटर बढ़ जाती है। तो स्तंभ की ऊंचाई आपको बतानी है, स्तंभ की ऊंचाई क्या होगी। तो ऐसे केस में आप क्या कहोगे कि सर एक स्तंभ तो लगा हुआ है, ठीक है जी, एक स्तंभ तो लगा हुआ है, और सूर्य का जो उन्नयन कोण है वो 60 डिग्री से 30 डिग्री हो जाता है। सूर्य का उन्नयन कोण जब 60 डिग्री से 30 डिग्री हो जाता है, ये वाला है सर 30 डिग्री, ये वाला है सर 60 डिग्री, तो आपके पास छाया क्या है कि 6 मीटर लंबी बढ़ जाती है, 6 मीटर लंबी छाया बढ़ गई। आपको इसकी ऊंचाई बतानी है, बता दो फटाफट से यार। 30 और 60 वाला केस है। हाँ जी, आ गई बात समझ में? शायद या तो पढ़ने में मिस्टेक हो रही, कहाँ एक बार थोड़ा सा शांत रहो आप, है ना <laughs> फिर बाद में बताऊंगा। 30 है, 60 है, आपके पास ये जो डिस्टेंस दे रखी है वो कितनी है, 6 है। और आप जानते हो 30 और 60 वाले डायग्राम के अंदर ये आपके पास √3 होता है, ये आपका 1 होता है, ये आपका क्या होता है 2। तो 2 यूनिट बराबर कितना है 6, तो 1 यूनिट बराबर 3। आपको √3 यूनिट निकालना है जो क्या हो जाएगा 3 √3, जो कि बहुत सिंपल क्वेश्चन हुआ। सी ऑप्शन आपका सही आ जाएगा, सी ऑप्शन आपका सही है। ठीक, चलो सर आगे चलते हैं। आगे चलिए सर, क्वेश्चन NDA 2021 का क्वेश्चन है। जब सूर्य का उन्नयन कोण 45 डिग्री है, सूर्य का उन्नयन कोण 45 डिग्री है, तब किसी टावर की परछाई 60 डिग्री उन्नयन कोण पर बनने वाली परछाई से x metre अधिक लंबी है। यदि टावर की ऊंचाई ये दे रखी है तो आपको बताना है कि परछाई में परिवर्तन जो है वो कितना है। सुनना, कॉन्सेप्ट का ही क्वेश्चन है, बाहर सवाल नहीं है कि सर ये तो है सर टावर, और केस कौन सा है कि सर पहले तो आपके पास एंगल जो बन रहा है वो है सर 60 डिग्री का, और फिर जो एंगल बन जाता है वो कितना है सर 45 डिग्री का। और ऐसे केस के अंदर दोनों के अंदर जो चेंजेज है, दोनों के अंदर ये जो चेंज है परछाई में परिवर्तन है वो है x। और आपको ये दे रखा है कि इसकी जो हाइट है वो कितनी दे रखी है, 5 × 3 प्लस √3, 5 × 3 प्लस √3 आपको हाइट दे रखी है। अब आप क्या बताओगे कि x किसके बराबर होगा?
कितने क्वेश्चन आते हैं बेटा? इससे क्या होता है कि कई बार तो दो क्वेश्चन आ जाते हैं, कई बार एक आ जाता है, कई बार तीन भी क्वेश्चन आए हुए हैं, है ना, प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में। तो 2 3 1 क्वेश्चन आ ही जाता है इस चैप्टर से। <clears throat> चलो जी लगाओ दिमाग। <clears throat> अब आप दिमाग लगाओ कि सर जब भी आपके पास 60 और 45 वाला केस होता है, 60 एंड 45 वाला जब केस होता है, ये एंगल 60 है, ये जब 45 है, तो ऐसे केस में सर ये कितना होता है अंडर रूट 3, अच्छा ये कितना होता है 1, और ये कितना होता है, ये होता है सर अंडर रूट 3 माइनस 1। तो आपको क्या दे रखा है, आपको क्या दे रखा है कि सर अंडर रूट 3 माइनस 1 बराबर कितना है, x है। अंडर रूट 3 माइनस 1, आप चलो इसको कंपेरिजन कर लो। आपको जो गिवन चीज है वो ये है, ये देखो कि ये दे रखा है आपको, कंपैरिजन करिए आप, कंपैरिजन करोगे तो अंडर रूट 3 यूनिट बराबर अंडर रूट 3 यूनिट बराबर बोलो कितना होगा कि सर ये होगा आपके पास 5, इसमें से अंडर रूट 3 कॉमन लूंगा मैं, अंडर रूट 3 कॉमन लेंगे तो अंडर रूट 3 प्लस 1 हो जाएगा। इसका मतलब सर अंडर रूट 3 यूनिट बराबर ये है, तो 1 यूनिट बराबर कितना आएगा, 1 यूनिट बराबर होगा 5 अंडर रूट 3 प्लस 1 होगा। आपको कितने यूनिट निकालने हैं, अंडर रूट 3 माइनस 1 यूनिट निकालना है, तो आप मल्टीप्लाई कर दो 5 into under root 3 plus 1 into under root 3 minus 1, ये किसके बराबर होगा, x के बराबर। A plus B, A minus B, A square minus B square, 2 आएगा, 5 को 2 से मल्टीप्लाई किया 10 आपका राइट आंसर। NDA NA 2021 का सवाल, NDA NA 2021 का क्वेश्चन है। अब बताओ यार, क्वेश्चन थोड़ा सा ही तो घुमाया हुआ है, समझ रहे हो, क्वेश्चन थोड़ा सा घुमाया हुआ है और बच्चे आराम से घूम जाते हैं, समझ गए। जो भी चीज गिवन है पहले उससे कंपैरिजन करो। आपको ये गिवन है, पहले क्या गिवन आता था, ये आता था, तो हम कंपैरिजन इसको इसके साथ में करते थे, लेकिन अब गिवन है सर ये अंडर रूट 3 यूनिट बराबर ये है, 1 यूनिट निकालो, आपको x निकालना है और उसमें जो x है वो कितना यूनिट है, अंडर रूट 3 माइनस 1 स्टैंडर्ड डायग्राम के अंदर। क्लियर हुआ बेटा? बता दिया मैंने, वापस बता दिया बेटा। चलो सर आगे चलिए। अरे भाई जो भी डायग्राम आपके पास बने हुए हैं उनको स्टैंडर्ड से, और स्टैंडर्ड सुबह कॉन्सेप्ट क्लास के अंदर आपको डील करवाया था कि स्टैंडर्ड डायग्राम कौन से होते हैं, ठीक है। चलो जी अगला सवाल, एक व्यक्ति दो व्यक्ति एक मीनार के विपरीत दिशा में है। अब जब ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो देखो कैसे किया जाता है वो भी देख लेते हैं। वे मीनार के शीर्ष का उन्नयन कोण क्रमशः 30 डिग्री और 45 डिग्री है। यदि मीनार की ऊंचाई 25 मीटर अगर है तो बताओ दोनों व्यक्तियों के बीच में दूरी कितनी होगी। समझ पा रहे हो आप सवाल को? सवाल यह है कि सर एक 25 मीटर की मीनार है, एक 25 मीटर ऊंची क्या है, मीनार है, ये 25 मीटर ऊंची मीनार है, एक आदमी तो इस साइड खड़ा हुआ है, कितना एंगल बना रहा है कि सर 30 डिग्री एंगल बना रहा है। और एक आदमी, मीनार तो फिक्स है, एक आदमी कितने डिग्री एंगल बना रहा है कि सर 45 डिग्री एंगल बना रहा है। जब आदमी, तो आपको इन दोनों आदमियों के बीच में दूरी बतानी है कितनी है। बताओ AB की लेंथ कितनी होगी, AB किसके बराबर होगा, बताओ फटाफट, बहुत सीधा सा है। चलो जी बताइए फटाफट। अरे भाई मैंने आपको स्टैंडर्ड डायग्राम सारे सिखा रखे हैं। स्टैंडर्ड डायग्राम के अंदर अगर यहाँ पर आपके पास 30 हो तो सर ये 1 यूनिट होता है, ये √3 यूनिट होता है। और स्टैंडर्ड डायग्राम के अंदर अगर आपके पास ये 45 हो तो ये 1 होता है, ये 1 होता है। आपको दोनों के अंदर हाइट बराबर करनी है, बराबर ही है। तो इसका मतलब अगर मैं इसको ऐसे मानूं कि ये वाली यूनिट कितनी होगी मेरे पास कि सर √3 यूनिट होगी। मैं कहूँ कि 45 में कि 45 के अंदर 1, और दोनों के अंदर ये भी एक है ये भी एक बराबर है। आपको गिवन चीज क्या है, ये है 1 यूनिट बराबर है 25, 1 यूनिट इक्वल टू है सर आपका 25। आपको कितने यूनिट निकालने हैं, √3 प्लस 1 यूनिट निकालने हैं। इसका मतलब √3 प्लस 1 यूनिट बराबर कितना होगा, 25 को √3 प्लस 1 से आप मल्टीप्लाई कर दो, 25 इंटू √3 प्लस 1 जो कि है सर आपका ए ऑप्शन में, ए ऑप्शन आपका सही होगा। बोलो आया समझ में? 25 इंटू √3 प्लस 1 यूनिट, बहुत सीधा सा सवाल है यार। ठीक है, आगे चलते हैं। हाँ जी, H ऊंचाई की एक इमारत के शीर्ष से एक चट्टान के शीर्ष और पाद, बेटा इंग्लिश में जो लिखा हुआ है वो थोड़ा सा सही है, हो सकता है हिंदी कन्वर्जन की हमने कोशिश करी लेकिन हो जाए गलत हो जाए। इंग्लिश वाला मैं पहले पढ़ूंगा, उसके बाद में हिंदी में कोई करेक्शन होगा तो करूंगा। The top of a hill observed from the top and bottom of a building of height h is at angles of elevation pi by 6 and pi by 3। अब यहाँ पे जो लिखा हुआ है h ऊंचाई की एक इमारत के शीर्ष से एक चट्टान, यहाँ पर एक चट्टान नहीं आएगा, ठीक है ना, यहाँ पर एक चट्टान नहीं आएगा, ये आएगा h ऊंचाई की एक इमारत के शीर्ष से शीर्ष और पाद का उन्नयन कोण। <laughs> मैं आपको डायग्राम समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, जो इंग्लिश के अंदर लिखा हुआ है उस इंग्लिश के अंदर ऐसा था कि सर एक बड़ी सी चट्टान है, ये बड़ी सी चट्टान है, ठीक है ना, इसको चट्टान बना देते हैं इसे, ठीक है जी। ये है आपके पास एक चट्टान, रॉक, और इस चट्टान के पास में सर एक बिल्डिंग है, ये है सर बिल्डिंग, अब आपको क्या दे रखा है देखो, the top of a hill observed from the top and bottom of a building. एक तो इसके टॉप से इसको मेजर किया है और एक इसके बॉटम से इसको मेजर किया है, और इसकी जो हाइट दे रखी है बिल्डिंग की वो कितनी है सर, h है। Is at angles of pi by 6 and pi by 3, मतलब ये जो एंगल इसके टॉप का बन रहा है वो तो है सर आपके पास कितना, पाई बाई, एक तो है आपके पास क्या पाई बाई 6 और एक है पाई बाई 3, तो ये वाला एंगल छोटा बनेगा जिसको मैंने मान लिया 30 है, ये वाला एंगल ज़्यादा बनेगा जो कि सर कितना है 60 है। What is the height of the hill, आपको ये जो चट्टान है इसकी ऊंचाई आपको बतानी है, चट्टान की ऊंचाई कितनी होगी, चट्टान की ऊंचाई कितनी होगी, ये मेरा आपसे सवाल है। क्या हुआ सर, पहले छोटा एंगल लेंगे या बड़ा? बेटा देखो इससे डिपेंड ये करता है जिसका, जैसे मान लो कि मैं कहूँ आपके पास कि सर ये परपेंडिकुलर है, है ना, और परपेंडिकुलर और बेस है, मैं अगर कहूँ कि परपेंडिकुलर सेम है तो यहाँ पे एंगल कौन सा छोटा और कौन सा बड़ा होगा, तो आप कहोगे कि सर जिसका बेस बड़ा होगा उसका एंगल छोटा होगा, जिसका बेस बड़ा होगा उसका एंगल क्या होगा, छोटा होगा। जैसे इसका बेस तो पूरा ये आया और इसका बेस ये आया, तो जिसका बेस बड़ा किसका है, इसका, तो इसका एंगल छोटा होगा, ठीक है। एक तो कॉन्सेप्ट ये है। दूसरी चीज आप बना के भी देख सकते हो, आप अंदाजा लगाओ ना कि एंगल कौन सा बड़ा होगा, देख लो यहाँ पे देख लो, है ना, जब हाइट बराबर हो तो जो पॉइंट ऊपर होगा उसका एंगल कम बनेगा और नीचे वाले का एंगल ज्यादा बनेगा, बस ये सीधी सी बात है। जब आपके पास ये h दे रखा है, अगर √3 दे रखा है तो आप क्या कहोगे, या मान के कर सकते हो आप इसको, तो बेसिक तरीका है उससे भी कर सकते हो, आराम से कर सकते हो। बताओ, चलो जी लगाओ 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 फटाफट, <laughs> मेरी बैटरी लुल हो गई। हाँ जी, 30 डिग्री है और 60 डिग्री है, आपको चट्टान की ऊंचाई बतानी है। 30 और 60 वाला केस, लेकिन वो 30 और 60 वाला केस यहाँ पर नहीं लगेगा, यहाँ पर आपको बेसिक तरीके से ही क्वेश्चन को करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि इसमें ऐसा कोई डिफरेंस वगैरह का दे नहीं रखा है इस वजह से। तो आपके पास ये जो एंगल दे रखा है ये वाला ट्राइंगल, इसमें आप tan 30 का फॉर्मूला लगाओ, ये h है तो ये भी कितना होगा, h होगा, ठीक है। या फिर आप लगा सकते हो tan 30 के केस में ये 1 होता है और ये √3 होता है, ठीक है। अब आपके पास अगर आप इसके अंदर, इस पूरे के अंदर जब tan 60 का फॉर्मूला लगाते हैं, tan 60 का, तो tan 60 बराबर होगा सर आपके पास परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर पूरा h तो माना था और 1 आ गया था, इसका मतलब h plus 1 upon sir आपके पास √3, ठीक है। बेस क्यों? क्योंकि बेस अगर ये √3 है तो ये भी √3 ही होगा, तो इसकी वैल्यू आपके पास √3 होगी। आप इधर से इसको कैलकुलेट कर सकते हैं, क्या आपके पास इसकी ऊंचाई आएगी, ये h है, टोटल ऊंचाई h plus 1 आपको निकालनी है, h की वैल्यू निकाल सकते हो आप, या फिर पूरा कर लो भाई।
एक मिनट, ज़्यादा झमेला फैल जाएगा वरना। वापस डायग्राम बना रहा हूँ। ये चट्टान है आपके पास और ये आपके पास एक टावर है, और ऐसे केस में सर ये जो एंगल है वो आपके पास 30 डिग्री बन रहा है और ये जो पूरा एंगल है आपके पास वो बन रहा है सर 60 डिग्री। इसकी हाइट आपको दे रखी है h है, और ऐसे केस में सर ये h है तो ये भी h होगा, और ये जो आपके पास है इसकी जो हाइट है इसको आप क्या मान लो, x मान लो। तो आपको h plus x calculate करना है, h plus x आपके पास कितना होगा, ठीक है। अगर आप इस ट्राइंगल के अंदर फॉर्मूला लगाते हैं जिसके अंदर 30 डिग्री है, बेस आपको पता नहीं है तो बेस हम कैलकुलेट कर लेंगे। तो इसका मतलब tan 30 बराबर होगा सर परपेंडिकुलर अपॉन बेस, और बेस को मैं क्या मान लूँ, y मान लूँ। तो यहाँ से y calculate करो, 1/√3 बराबर होगा सर x upon y, तो y बराबर कितना होगा, √3x होगा, y बराबर होगा √3x। इसका मतलब ये होगा √3x, ये √3x है तो ये भी कितना होगा, √3x होगा। क्लियर। अब आप इस ट्राइंगल के अंदर फॉर्मूला लगाओ जो कितना है सर 60 का, इसका मतलब tan 60 बराबर परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर कितना है h plus x upon base, base कितना है सर आपके पास, बेस है √3x। इसको जब आप इधर मल्टीप्लाई करोगे तो आपके पास इसकी वैल्यू √3 है तो आएगा 3x बराबर आएगा h plus x। इसको इधर ट्रांसफर करोगे तो आएगा सर आपके पास 2x बराबर h, इसका मतलब x बराबर आया h/2। x की वैल्यू h/2 है, ये वाली वैल्यू h/2 है, ये h है तो 3h/2 आपका राइट आंसर जो कि है डी ऑप्शन में। ठीक है क्या? हाँ जी, बी ऑप्शन आपका राइट आंसर है। चलो जी आगे चलिए, आगे चलिए। NDA NA 2019 का क्वेश्चन। अभी कुछ क्वेश्चन ऐसे आएंगे जिनका कॉन्सेप्ट मैं आपको क्वेश्चन से ही बता पाऊंगा, तो आप उनका इंतजार करिएगा। और पिछली बार ही एक क्वेश्चन ऐसा आया था जिसके अंदर डायरेक्शन 2019 में आया था एक बार डायरेक्शन का क्वेश्चन, तो वो मैं क्लियर करूंगा आपका। 9 मीटर लंबी एक सीढ़ी, वही आ गया क्या वापस? हाँ वापस वही आ गया। 9 मीटर लंबी एक सीढ़ी एक खड़े ध्वज दंड के सिर से 9 मीटर नीचे एक बिंदु तक पहुंच जाती है। सीढ़ी के पास से ध्वज दंड का उन्नयन कोण कितना है, 60 डिग्री है। तो ध्वज दंड की ऊंचाई बताओ कितनी होगी, बताओ जी, देखें कैलकुलेट करके बताओ, इंग्लिश के अंदर जरूर पढ़ लेना। A ladder 9 meter long reaches a point 9 meter below the top of a vertical flag staff. From the foot of the ladder, the elevation of the flag staff is 60 degree. What is the height of flag staff? तो बेटा बात वो की वही है, ये ध्वज दंड था ऐसा है ना, पिछले क्वेश्चन में किया था, देखते हैं इसमें भी आंसर आता है कि नहीं आता है, या तो फिर अपनी सोच गलत है या फिर क्वेश्चन। चलो जी, ये दे रखा था कि ये 9 मीटर लंबी तो सर सीढ़ी है, 9 मीटर लंबी सीढ़ी है, और कितनी नीचे तक पहुंच पाती है, 9 मीटर नीचे तक पहुंच पाती है, है ना। और ये एंगल आपके पास कितना है, 60 डिग्री दे रखा है। तो आप ये निकाल सकते हो क्या, ये निकाल लो कि सर ऐसे केस में ये जो आपके पास आएगा, अगर इस हाइट को मैं h अगर मान लूँ तो साइन 60, साइन 60 बराबर होगा लंब बटे कर्ण होगा, h बराबर आ जाएगा 9 इंटू अंडर रूट 3 बटे 2 आ जाएगा h, और इसके अंदर आपको 9 और ऐड करना है और फिर आप वैल्यू बताओ। बी ऑप्शन आ रहा है इसमें, CD के पाद से ध्वज दंड का उन्नयन कोण, शायद क्वेश्चन पढ़ने में मिस्टेक हो रही है कि क्या है, आप कैलकुलेट करिए। जैसे इसको देखें 9 इंटू इसकी वैल्यू होगी 1.73 और इसको 2 से डिवाइड कर दो, 2 से डिवाइड करेंगे तो ये आएगा 0.86 और इसके अंदर आपको 9 और ऐड करना है तो ये हो जाएगा 9 इंटू 0.86 प्लस का 9, 9 मैंने कॉमन ले लिया और 9 इंटू 1.86 अप्रोक्सीमेट 18 के आसपास आना चाहिए, 15 के आसपास आ रहा है क्या? सोर्स से बना हुआ एंगल, मतलब ये वाला एंगल आ रहा है शायद, वही तो क्वेश्चन पढ़ने के अंदर मिस्टेक हो रही है। I think ये साइन 60 के बजाय एंगल पढ़ने में मिस्टेक हो रही है। ये वाला जो एंगल है वो दे रखा है आपको 60, ये वाला एंगल आपके पास 30 है, ये आपके पास 9 है, ये आपके पास 9 है। तो ये अब आप कैलकुलेट करके फिर प्लस करिए, देखें साइन 60 साइन 30 बराबर होगा परपेंडिकुलर अपॉन बेस, और यहाँ से P बराबर आएगा सर आपका 4.5 और 13.5, सही है भाई, सी ऑप्शन। तो पहले वाले के अंदर भी ये मिस्टेक थी, है ना, पहले वाले में भी ऐसी ही मिस्टेक करी थी, पढ़ने के अंदर मिस्टेक हो रही है बार बार। आपको क्या दे रखा है, आप क्वेश्चन वो समझिए कि सर ये जो पॉइंट है ना, ये जो पॉइंट है, इस पॉइंट से फ्लैग स्टफ का जो एंगल है, इसके पाद का उन्नयन कोण ये दे रखा है आपके पास 60 डिग्री ये दे रखा है। उस पिछले क्वेश्चन में भी यही करेक्शन था कि सर इसमें ये 60 डिग्री है तो अपने को एंगल ये निकालना है, ये वाला एंगल 30 डिग्री होगा, और इसी के अकॉर्डिंग जब आप कैलकुलेशन करोगे तो आंसर आ जाएगा। पढ़ने के अंदर मिस्टेक थी, क्वेश्चन को पढ़ने में मिस्टेक है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, है ना, क्लियर। तो वो पिछला वाला जो क्वेश्चन था जिसके अंदर हमने, है ना, जहां पे हमने मिस्टेक करी थी, वो ऐसी ही मिस्टेक थी कि जो एंगल है वो अपन ने ये वाला पढ़ना चाहिए था, जबकि हम ये पढ़ रहे थे, इसी वजह से उसके भी जो आंसर है वो गलत आ रहे थे। ठीक है, सी ऑप्शन। तो उस क्वेश्चन को भी करेक्शन कर लेना, शायद वो कौन सा क्वेश्चन था, NDA 2021 का है ना, ये वाला क्वेश्चन था। इस क्वेश्चन के अंदर भी बात वो की वही थी, है ना। ये वाला आपके पास ये वाला एंगल 75 था, तो ये 15 होगा और 15 होगा तो आपके पास वैल्यू अंडर रूट 3 माइनस 1/2 अंडर रूट 2। लेकिन इसमें भी ऑप्शन के अंदर तो मिस्टेक आएगी, चलो देखेंगे इसको। तो फिर क्वेश्चन नंबर 8, एक मीनार की चोटी पर बैठा हुआ आदमी पाता है कि उसके ठीक दाएं और बाएं जमीन पर दो वस्तुओं का अवनमन कोण 45 और 60 है। यदि मीनार की ऊंचाई 50 मीटर हो तो दोनों वस्तुओं के बीच में दूरी क्या होगी। अभी मैंने आपको एक केस करवाया था ऐसा का ऐसा, ठीक है, मैंने आपको एक क्वेश्चन करवाया था जिसके अंदर एंगल क्या था, 30 और 45 था। अब जो एंगल है आपके पास वो है 45 एंड 60 डिग्री। चलो जी बता दो, चलो जी, एक मीनार की चोटी पर बैठा हुआ आदमी, वही बात कि एक ये है सर मीनार, है ना, और इस मीनार की चोटी पर बैठा हुआ आदमी दोनों साइड में एक जो एंगल है वो तो पाता है सर 45 डिग्री, और इसी चोटी पर जो बैठा हुआ आदमी है वो एंगल कितना पाता है, वो एंगल पाता है कितना, 60 डिग्री, है ना। तो आपको दोनों के बीच में डिस्टेंस निकालनी है, और आपको क्या दे रखा है, आपको एक मीनार की चोटी पर बैठा हुआ आदमी पाता है कि उसके ठीक दाएं और बाएं जमीन पर दो वस्तुओं का अवनमन कोण, और इसकी जो ऊंचाई दे रखी है आपको दे रखी है 50। लेकिन इस बार लोचा है भाई, है ना, इस बार लोचा क्या है कि जब 45 एंगल बनता है तो स्टैंडर्ड केस में सर ये 1 होता है और ये भी 1 होता है, जबकि 60 डिग्री के केस में स्टैंडर्ड में ये अंडर रूट 3 होता है, ये 1 होता है। अब आपको दोनों के अंदर बराबर करना होगा। अब दोनों के अंदर अगर आप बराबर करोगे, जैसे ये 1 है और ये 1 है, अगर मैं इसको ऐसा करूं कि इसको अंडर रूट 3 से मल्टीप्लाई कर दूं तो बराबर हो जाएगा। इसका मतलब है कि सर अंडर रूट 3 यूनिट बराबर कितना है, 50 है। अंडर रूट 3 यूनिट बराबर है सर आपका कितना, 50। आपको 1 यूनिट निकालना है। 1 यूनिट किसके बराबर होगा, 1 यूनिट बराबर होगा सर 50 अपॉन रूट 3। कितने यूनिट है दोनों के बीच में डिस्टेंस कि सर अंडर रूट 3 तो ये एक, ये अंडर रूट 3 प्लस 1 यूनिट, तो अंडर रूट 3 प्लस 1 से आप ऊपर नीचे ये कर दो मल्टीप्लाई, तो आप जरा देखिएगा आंसर आपके पास आ गया जो कि कौन सा है sir, D option. D option आपका राइट आंसर है। देखो बेटा एक बात सुनिएगा कि कई बार जो क्वेश्चन लैंग्वेज वाले होते हैं उनके अंदर हमारा भी दिमाग नहीं चल पाता है, ठीक है ना। वो जो टाइप क्वेश्चन होते हैं उस पर सस्पेंस ये होता है कि यार क्या पता कोई ऑपरेटर के द्वारा मिस्टेक कर दी गई हो। वैसे रेयर केस ऐसा होता है कि लैंग्वेज पढ़ने में मिस्टेक हो। कुछ प्रोबेबिलिटी के क्वेश्चन, height and distance के क्वेश्चन, P and C के क्वेश्चन जिनमें ज़्यादा लैंग्वेज होती है उनके अंदर ऐसा होने के चांसेस होते हैं। लेकिन <laughs> देखो गलती इंसान से ही होती है, अगर कहीं मिस्टेक होती है तो नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर नेक्स्ट क्लास में उनका करेक्शन आपको करवा दिया जाएगा, ठीक है। चलो जी आगे चलो। दो खंबे जो समान ऊंचाई के हैं, सड़क के दोनों किनारों पर खड़े हैं, उनके बीच की दूरी है सर 60, दोनों खंभों के बीच में एंगल 30 है और 60 है, तो खंबे की ऊंचाई आपको बतानी है, खंबे की ऊंचाई कितनी होगी। मतलब देखो बात यह है कि जैसे सर ये जा रही है सड़क, ठीक है, ये जा रही है सड़क, ये सड़क है, और इस सड़क के दोनों किनारों पर दो खंबे लगे हुए हैं, लाइट वाले पोल लगे हुए हैं। एक पोल तो सर ये लगा हुआ है और एक पोल सर हम ये मान लेते हैं कि ये लगा हुआ है, ठीक है, ऐसा लगा हुआ है। और अब आपको क्या दे रखा है, आपको ये दे रखा है कि खंबे की ऊंचाई बतानी है, समान ऊंचाई के खंबे हैं, इन खंभों की जो ऊंचाई है वो समान ऊंचाई के खंबे हैं, ठीक है। और यहाँ पर सड़क के बीच में एक पॉइंट है, जैसे ये वाला पॉइंट यहाँ पे है, तो जब आप इससे एंगल देखोगे इसका तो वो तो बनेगा सर 60, और इससे जब आप एंगल देखोगे तो वो हो जाएगा आपका 30। आपको क्या बताना है, उनके बीच में जो दूरी है वो कितनी है सर, 60 है। इन दोनों के बीच में जो दूरी है वो 60 है। आपको खंबे की ऊंचाई बतानी है, खंबे की ऊंचाई कितनी होगी, बताओ फटाफट। सेम केस है, सेम केस है, सेम केस है। आप आराम से इस क्वेश्चन को बना सकते हो, 60 और 30 वाला केस, और इसको लॉजिक से बनाओ, चाहे आप कैलकुलेशन करके बनाओ, tan theta tan 60 का है ना, ऐसा फॉर्मूला लगा के कर सकते हो। अगर आप कॉन्सेप्चुअल तरीके से करना चाहो, ट्रिक से करना चाहो इस सवाल को, तो और भी बढ़िया बात है। टेन 60 के केस में बताओ मुझे, टेन 60 के केस में कि सर ये अंडर रूट 3 होता है, ये 1 होता है, और टेन 30 के केस में क्या होता है कि सर ये 1 होता है, ये अंडर रूट 3 होता है। आपको बराबर करना है दोनों को, और बराबर कैसे होंगे, ये आपके पास हाइट बराबर है, हाइट बराबर है, तो ये अंडर रूट 3 है तो इसको भी अंडर रूट 3 बनाओ, और वो कैसे कि अंडर रूट 3 को इधर मल्टीप्लाई कर दो और अंडर रूट 3 को इधर मल्टीप्लाई कर दो। इसका मतलब अब आपको मुझे बताओ कि सर ये टोटल दोनों के बीच में दूरी किसके बराबर हुई कि सर 1 तो ये हो गई, 3 ये हो गई, 4 हो गई, 4 यूनिट बराबर है 60, 4 यूनिट इक्वल टू कितना हुआ 60। इसका मतलब 1 यूनिट बराबर बोलो कितना हुआ कि सर 15 डिग्री हुआ, 15 हुआ। आपको कितने यूनिट निकालने हैं, अंडर रूट 3 यूनिट निकालने हैं, तो 15 अंडर रूट 3 आपका राइट आंसर आ गया। 15 अंडर रूट 3 ए ऑप्शन आपका सही है। हाँ जी, क्लियर हुई बेटा? लास्ट में बताऊंगा अगर क्वेश्चन नंबर 7 में अगर आपको कहीं मिस्टेक आ रही है तो।
क्लियर। 9 के अंदर ए आंसर आपका करेक्शन है। नहीं नहीं 1 PM की क्लास में नहीं हुआ, हो चुका है बेटा, है ना क्वेश्चन। आ गई बात समझ में। क्वेश्चन नंबर 9 में ए ऑप्शन आपका राइट आंसर। आगे चलो, एक हवाई जहाज के ठीक दाएं और बाएं नदी के दो जहाजों के अवनमन कोण 60 और 45 है। यदि दोनों जहाजों के ठीक बीच की दूरी है आपके पास 100 मीटर, तो हवाई जहाज की ऊंचाई वो की वही बात हो गई, अभी जो हमने केस लिया था वो का वही केस है। एक साइड आपके पास यहाँ पे हवाई जहाज उड़ रहा है और इस हवाई जहाज की ऊंचाई आपको बतानी है। एक साइड जो एंगल है नाव है उसका एलिवेशन एंगल आपके पास है 60 और दूसरी साइड आपके पास जो है वो सर एंगल बन रहा है 45। तो आपको बताना है कि दोनों के बीच में दूरी भी बता रखी है, दोनों जहाज़ों के बीच में दूरी बता रखी है आपको 100। ये तो है सर आपको जो क्वेश्चन में दे रखा है वो, आपको ये हाइट एच कैलकुलेट करनी है। अब आप स्टैंडर्ड पे आओ, 60 डिग्री के केस में हाइट जो होती है वो होती है √3 और बेस कितना होता है 1। और अगर मैं बात करूं 45 डिग्री के केस में तो ये 1 होता है और ये भी 1 होता है। आपको वही बात दोनों को बराबर करना है। जब आप बराबर करोगे कि सर ये √3 है तो इसको भी √3 कर लूं, तो √3 से मैंने मल्टीप्लाई कर दिया। इसका मतलब क्या हुआ कि सर ये जो दूरी है वो हमारे को पता चल गई 1 प्लस √3 है स्टैंडर्ड केस में, और क्वेश्चन दे रखा है कितना 100। इसका मतलब सर 1 प्लस √3 यूनिट, 1 प्लस √3 यूनिट बराबर बोलो कितना है कि वो है सर 100। आपको कितने यूनिट निकालने हैं, √3 यूनिट। हाइट तो √3 यूनिट ही है, तो आप एक यूनिट निकाल लो। एक यूनिट बराबर होगा 100 बटे √3 प्लस 1। इसको रेशनलाइजेशन कर दीजिए, √3 माइनस 1 से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दीजिए। सर नीचे आएगा आपके पास कितना 2, इससे मल्टीप्लाई करोगे 50, इसका मतलब 50 √3 माइनस 1 आ जाएगा। आपको कितने यूनिट निकालने हैं, √3 यूनिट, तो √3 से और मल्टीप्लाई कर दो, 50 √3 √3 माइनस 1, जो कि है सर आपके पास पहले ही ऑप्शन में है। तो ए ऑप्शन आपका सही आंसर आ जाएगा, ए ऑप्शन सही आंसर आ जाएगा। ठीक है, आगे चलते हैं। चलो जी बेटा, कल मतलब कल तो क्लास नहीं है 12 बजे वाली क्रैश कोर्स की, तो आपको कल का दिन मिल गया है आराम से, है ना। तो आप डिफरेंशिएशन पूरा अच्छे तरीके से कर लेना। नेक्स्ट डे जब भी क्लास आएगी, मतलब परसों जब क्लास आएगी तो उसमें डिफरेंशिएशन की क्लास होगी। डिफरेंशिएशन पहले पढ़ लेना कॉन्सेप्ट की क्लासों से, और फिर उसके बाद में क्वेश्चंस आपको करने हैं। ठीक है, चलो जी। 80 मीटर ऊंचे एक स्तंभ पर 20 मीटर ऊंचा एक झंडा लगा है। स्तंभ के आधार से 50 मीटर की दूरी पर स्थित एक बिंदु से झंडा अल्फा कोण अंतरित करता। क्या सुपर क्वेश्चन है भाई, बहुत जबरदस्त वाला क्वेश्चन है ये, बहुत बढ़िया वाला क्वेश्चन है। अब क्या ही बोलूं इस सवाल के बारे में मैं। जब भी आपको दे रखा है <laughs> हाँ जी, जब भी आपको अंतरित सबटेंडेड एंगल अगर दे रखा है, सबटेंडेड एंगल, तो वो क्या होता है, एक लाइन के द्वारा उसके दोनों पॉइंटों को मैच करने वाली लाइन के बीच में एंगल होता है। जैसे मैं कहूँ कि ये जो लाइन है, ये जो लाइन है, इसका मूल बिंदु पर अंतरित किया हुआ कोण कितना है, तो इस लाइन को आप उस पॉइंट से मिला दो जहां की ये बात कर रहा है, आपने मूल बिंदु से मिला दिया तो ये जो एंगल है वो है सर सबटेंडेड एंगल है। आ गई बात, अंतरित किया हुआ कोण है दोनों को मिलाने के बाद। तो सेम क्वेश्चन सेम बात यहाँ पे बोली जा रही है। 100 मीटर ऊंचे एक स्तंभ पर 20 मीटर ऊंचा एक झंडा लगा हुआ है। ये तो है सर 100 मीटर का तो स्तंभ है, ये तो मैंने मान लिया क्या है, स्तंभ है, और इसके ऊपर एक फ्लैग लगा हुआ है, ये रहा फ्लैग, ठीक है जी, ये फ्लैग लगा हुआ है। और आपको क्या दे रखा है कि सर एक पॉइंट है यहाँ पर 50 मीटर की दूरी पर है, ये 50 मीटर की दूरी पर एक पॉइंट है। इस स्तंभ की जो ऊंचाई है वो तो है 100 और इसकी जो ऊंचाई है वो है 20 मीटर। और आपको दे रखा है कि देखो एक तो इसके टॉप से मिलाओगे आप, आपको दे रखा है कि ये जो झंडा है, ये वाला झंडा, तो झंडे का टॉप और बॉटम जब दोनों पॉइंटों को आप यहाँ से इसको मिलाओगे तो एंगल सबटेंडेड ये वाला होगा और वो है सर आपके पास अल्फा। तो आपको टेन अल्फा का वैल्यू बताना है इस केस में क्या होगा, टेन अल्फा का वैल्यू। तो ऐसे केस में मैं कहूँगा बेटा, ऐसे केस में ये वाला जो एंगल है इसको अगर मैं बीटा मानूं, है ना, इस एंगल को अगर मैं बीटा मानूं तो इस ट्राइंगल में आप मुझे बताइए टेन बीटा किसके बराबर होगा। टेन बीटा बराबर होगा परपेंडिकुलर लंब बटे आधार, और सर ये कितना आएगा, लंब बटे आधार 2 आया। टेन बीटा का वैल्यू कितना आ गया आपके पास, 2 आ गया। ठीक है क्या, क्वेश्चन नंबर 10 में सी आंसर आएगा, क्वेश्चन नंबर 10 में सी आंसर। बेटा मैंने पूरी कैलकुलेशन इसके अंदर कर दी है, आपको 1 यूनिट निकालना था तो पहले इसका हम डिवाइड करेंगे और डिवाइड करके अंडर रूट 3 यूनिट मेरे को निकालनी थी, अंडर रूट 3 यूनिट मैंने निकाल दी, बिल्कुल सही है। ठीक है, चलो अच्छा यार, पता नहीं काहे की गलतियां हो रही है। हाँ जी, ये आपको जो हाइट दे रखी थी ना, ये हाइट में करेक्शन है, ये आपको 100 नहीं दे रखा है, 80 दे रखा है। तो टेन बीटा बराबर क्या होगा कि sir perpendicular perpendicular upon base, इसका मतलब 8/5। टेन बीटा बराबर कितना आया, 8/5। अब सुनिए सर, टेन बीटा की वैल्यू आ गई। अगर मैं ये पूरा एंगल मानूं तो पूरा एंगल क्या होगा, alpha plus beta, tan alpha plus beta.
tan alpha plus beta. तो ऐसे केस में परपेंडिकुलर कितना, परपेंडिकुलर पूरा 80 और 20 कितना कि 100, अपॉन बेस, बेस कितना है सर 50, इसको इससे कैंसिल कर दिया तो आ जाएगा 2। टेन अल्फा प्लस बीटा का फॉर्मूला आप लगा दो इसमें, तो क्या आएगा टेन अल्फा प्लस का tan beta upon 1 minus tan alpha into tan beta, और बराबर बोलो कितना होगा, 2 होगा। आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, आपको टेन अल्फा की वैल्यू निकालनी है, टेन बीटा की वैल्यू आपके पास 8/5 है, वैल्यू रख दो और कैलकुलेट कर लो, तो ये आ जाएगा आपके पास टेन अल्फा, टेन बीटा का वैल्यू है सर 8/5 बराबर 2 इंटू टेन अल्फा और टेन बीटा का वैल्यू है सर 8/5 इंटू टेन अल्फा। अब कैलकुलेट कर दो आप, जब इसको इधर ट्रांसफर करोगे 8 और 5 13, 13/5 टेन अल्फा और बराबर 2 माइनस 8/5, ठीक है। तो ये आएगा 5 दूनी 10, 2/5 आ जाएगा, और इससे ये कैंसिल 2/13। ओहो फिर से कहाँ मिस्टेक हो गई भाई, 8 और 5 13, <laughs> बी ऑप्शन 2/21, ये 2 नहीं लिखा होगा मैंने एक, अच्छा, ये 2 इधर मल्टीप्लाई हुआ, 2 को मैंने इधर मल्टीप्लाई नहीं करा, 16 आएगा, ठीक है, ये 16 आएगा, और इस 16 को मैंने इधर ट्रांसफ़र किया तो ये आ जाएगा 16 और 5 21, तो इसका मतलब 2/21 आएगा भाई, 2/21। इसमें भी कैलकुलेशन मिस्टेक, सही है, बी ऑप्शन आपका राइट आंसर। दिमाग पूरा काम नहीं कर रहा है। <laughs> 11 क्वेश्चन हो पाए, ठीक है बेटा, बी ऑप्शन। चलो आगे चलो फिर। नदी के किनारे 200 √3 मीटर की ऊंचाई से के एक पहाड़ पर से एक व्यक्ति उसी दिशा में आते हुए एक जहाज का अवनमन कोण 30 डिग्री पाता है। 2 मिनट बाद में उसका अवनमन कोण 60 डिग्री हो जाता है। तो जहाज का जो वेग है वो आपको बताना है, जहाज का वेग कितना होगा। चलो भाई, आपको दे रखा है कि 200 √3 मीटर, ये मैंने मान लिया कि पहाड़ है, और दो एक जो नाव है वो यहाँ पे थी, है ना, नाव यहाँ पे है, और नाव जब यहाँ से आती है तो पहले इसने देखा तो ये जो अवनमन कोण है वो है सर 30 डिग्री। उसके बाद में ये जो अवनमन कोण है इसका वो कितना आ जाता है, यहाँ पे जब नाव पहुँच जाती है तो 60 डिग्री हो जाता है। और कितनी देर में पहुँच जाती है, 2 मिनट के अंदर पहुँच जाती है। 2 मिनट के अंदर नाव यहाँ से यहाँ पहुँच गई। तो ऐसे केस में आपको ये दे रखा है 200 √3, 200 √3 तो इसकी हाइट दे रखी है। तो अगर मैं कहूँ कि 30 और 60 वाला केस जब होता है, ठीक है, जब 30 और 60 वाला केस होता है तो 30 और 60 वाले केस में स्टैंडर्ड की पोजीशन देखो, ये सर 30 और 60 वाले केस में ये √3, ये होता है सर 1 और ये होता है 2। आपको क्या पूछा है, जहाज का वेग। अब जहाज का वेग कैसे निकालोगे, जहाज का वेग आपको निकालना है, जहाज का वेग कैलकुलेट करना है। तो आप ये देखो कि सबसे पहले तो 2 यूनिट बराबर, 2 यूनिट बराबर है सर 2 मिनट, 2 यूनिट बराबर कितना है 2 मिनट। इसका मतलब 1 यूनिट बराबर, 1 यूनिट बराबर आपके पास आ जाएगा 1 मिनट। ये तो किसके टर्म में आया कि सर टाइम के केस में आया। क्या आया? टाइम आया। 1 यूनिट बराबर 1 मिनट आपके पास आया। अगर मैं बात करूं कि डिस्टेंस के केस में बताओ तो आप क्या कहोगे कि सर अंडर रूट 3 यूनिट बराबर, अंडर रूट 3 डिस्टेंस कैलकुलेट कर रहा हूं, डिस्टेंस में अगर अंडर रूट 3 यूनिट जो है वो 200 अंडर रूट 3 के बराबर है तो 1 यूनिट किसके बराबर होगी कि सर 200 के बराबर। मुझे कितनी यूनिट निकालनी है? 2 यूनिट। इसका मतलब कितना आएगा कि सर डिस्टेंस जो है 2 यूनिट के अंदर जो डिस्टेंस है वो कितनी हो गई सर 400 मीटर हो गई। 400 मीटर तो डिस्टेंस कवर करता है और 1 मिनट उसको लगती है यहाँ से लेकर यहाँ पे आने में। ये यूनिट में ही काम चल रहा है अभी, है ना, ये यूनिट में ही काम चल रहा है। तो इसका मतलब सर ये है आपके पास डिस्टेंस अपॉन टाइम कितना है 1 मिनट है। और इसको आप अब कन्वर्ट कर दो, किसके अंदर कन्वर्ट करोगे ये है ना 400 मीटर पर मिनट है, और मीटर पर मिनट को जब आप कन्वर्ट करोगे तो बताओ कितना आएगा। 400 मीटर पर मिनट है, 400 मीटर को किलोमीटर में कन्वर्ट किया, 1000 का डिवाइड कर दिया, और मिनट को घंटे में कन्वर्ट किया, 60 का डिवाइड कर दिया। इसका मतलब 3 जीरो से सर ये 3 जीरो आपके कैंसिल, और अभी आंसर नहीं आया भाई साहब, पता नहीं भाई क्या हो रहा है आज। 15 अंडर रूट 3 तो कोई चांसेस ही नहीं है। 2 मिनट के पश्चात उसका अवनमन कोण 2 मिनट 2 यूनिट बराबर है 1 मिनट। ओहो, आपको 2 ही यूनिट निकालनी थी, 1 यूनिट क्यों, 2 यूनिट ही निकालनी थी आपको। 2 यूनिट बराबर 2 मिनट आएगा, इसका मतलब यहाँ पे 2 का डिवाइड करना था, 2 का डिवाइड होगा सर, 2 का डिवाइड होगा, 2 का डिवाइड होगा तो आपके पास 12 ही आंसर आएगा, आंसर आएगा बी ऑप्शन। बिल्कुल बिल्कुल B option, B option, B option. हाँ, यहाँ पे 1 यूनिट निकाल दी, 1 यूनिट नहीं, टाइम जो था ना वो 2 यूनिट था, तो 2 यूनिट मेरे को कैलकुलेट करना था। हाँ 2 मिनट। चलो भाई आगे। <laughs> मैं सोच रहा हूँ कि आज पहली बार इतनी मतलब मिस्टेक्स कैलकुलेशंस के अंदर इतनी मिस्टेक कैसे हो पा रही है। <laughs> एक व्यक्ति पूर्व में स्थित किसी मंदिर के उच्चतम बिंदु का उन्नयन कोण 60 डिग्री पाता है। उत्तर की ओर 200 मीटर चलने पर उन्नयन कोण 60 डिग्री हो जाता है। मंदिर की ऊंचाई बताओ। देखो भाई ये है मंदिर, और क्या दे रखा है कि पहले ये दे रखा है यहाँ से यहाँ तक 60 डिग्री, मंदिर की जो हाइट है उसका एलिवेशन एंगल है 60 डिग्री। और आपको दे रखा है कि ये आदमी जब इधर से इधर चल जाता है, अब आपको कैसे पता चला कि सर ये इधर चला कि इधर चला? बेटा जब एंगल ज़्यादा है और फिर कम होता है तो दूर की तरफ चलता है, है ना, दूर की तरफ चलता है। ये आपके पास 60 था, जब दूर की तरफ चलेगा तब जाके एंगल कम होगा। आपको इसकी हाइट बतानी है, बता दो भाई फटाफट से, एक दो क्वेश्चन और करवाएंगे। आपको बतानी है इस मंदिर की हाइट कितनी है, तो आप 30 और 60 वाला केस याद करोगे, और 30 और 60 वाले केस के अंदर हम ये कहते हैं कि सर ये जो हाइट होती है वो तो √3 के बराबर, यहाँ से यहाँ तक 1 यूनिट के बराबर, और ये होता है सर 2 यूनिट के बराबर। इसका मतलब 2 यूनिट बराबर कितना है 240, 2 यूनिट इक्वल टू होगा 240, और 1 यूनिट के बराबर कितना होगा, 1 यूनिट के बराबर 120, और आपको कितने यूनिट निकालने हैं, √3 यूनिट निकालने हैं, वो हो जाएगा 120 √3 यूनिट। मंदिर की ऊंचाई 120 √3, बोलो। <laughs> उत्तर की ओर 240 मीटर चलने पर उन्नयन कोण 30 डिग्री हो जाता है, तो मंदिर की ऊंचाई आपको बतानी है। 240 metre to north, the angle of elevation is reduced to 30 degree, then the height of the temple. बोलो भाई, बोलो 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 फटाफट, कितना आएगा कि 2 यूनिट बराबर 240 है, उत्तर की तरफ 240 मीटर चलने पर उन्नयन कोण 60 डिग्री रह जाता है, इसका मतलब 2 यूनिट बराबर 120 हो गया। और क्या निकालना है, मंदिर की हाइट निकालनी है, 120 √3, आंसर नहीं आया भाई साहब, कुछ ना कुछ तो घोचा है। ठीक है, आज क्लास यहीं पर एंड करेंगे भाई। <laughs> 120 √3 कहीं ना कहीं क्या पता अब क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, वो कल देखेंगे। चलो ठीक है बेटा, भूत प्रेत का साया आ गया। चलो बेटा मिलते हैं, कुछ क्वेश्चंस इसके रह गए हैं तो हो सकता है कल की क्लास के अंदर और कंप्लीट आपसे करवा देंगे, और नहीं तो फिर आप प्रैक्टिस करते रहिएगा। हाँ, डायरेक्शन वगैरह भी देखी जाएगी। चलो भाई, अब दिमाग काम नहीं कर रहा है आज, तो इसी वजह से क्लास अभी स्टॉप हम कर रहे हैं, और अगली क्लास के अंदर आपको फुल करेक्शन के साथ में कुछ एक दो क्वेश्चंस में शायद करेक्शन अगर कहीं रहा है तो कमेंट करिएगा, बता देता हूँ। All the best, love you guys, जय हिंद।